उत्तर प्रदेश के उपचुनाव से पहले अनुप्रिया पटेल का दर्द छलक रहा है। दस सीटों पर उपचुनाव होने हैं। हालाँकि अभी चुनावी तारीखों का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन अनुप्रिया पटेल को पता भी नहीं था कि बीजेपी इस तरीके से उनकी पार्टी अपना दल को साइडलाइन कर देगी। कुछ इस तरीके से जैसे दूध से मक्खी निकाल कर फेंक दिया जाता है। क्या उत्तर प्रदेश में प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को ऐसा लग रहा है कि अनुप्रिया पटेल का कोई भी दबदबा अब उत्तर प्रदेश में नहीं रहा? और क्या यही हालत संजय निषाद की और ओम प्रकाश राजभर की है? बात अनुप्रिया पटेल की निकली है तो बात यह भी निकल रही है कि अनुप्रिया पटेल अब योगी आदित्यनाथ से नाराज हैं, नाखुश हैं, क्योंकि उपचुनाव में नौ सीटों पर भारतीय जनता पार्टी लड़ रही है। एक सीट आरएलडी को दे दी, लेकिन अपना दल को नहीं पूछा गया और ऐसे में बगावत संजय निषाद ने कर दी है, ऐलान कर दिया कि दो सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेंगे और इसी बगावत में अनुप्रिया पटेल का नाम भी सामने आ रहा है। माना यह जा रहा है कि अनुप्रिया पटेल इस उपचुनाव में अपने उम्मीदवारों को उतारकर एक बड़ा चैलेंज खड़ा कर सकती हैं और बीजेपी की सहयोगी पार्टियों का बीजेपी से नाराज रहना ये सीधे तौर पर बताता है कि क्या आगामी समय में बीजेपी की सहयोगी पार्टियों की बगावत ही बीजेपी को उपचुनाव में हराएगी और कहीं ना कहीं अनुप्रिया पटेल की बगावत अब बीजेपी के लिए मुश्किलें खड़ी खड़ी करती नजर आ रही है, क्योंकि बीजेपी की सहयोगी पार्टियों का झुकाव समाजवादी पार्टी की तरफ जा रहा है, तो वहीं समाजवादी पार्टी वोट बैंक को बचाने में लगातार काम कर रही है। और इस उपचुनाव से पहले माना जा रहा है कि बीजेपी की सहयोगी पार्टियां ही योगी का खेल बिगाड़ेंगी और उपचुनाव में बीजेपी को झटका लगेगा।